अगर आपकी भी वीडियो वायरल नहीं हो रही, shorts वीडियो की मैं बात कर रहा हूँ, अगर आपकी shorts वीडियो वायरल नहीं हो रही है, कोई नहीं देख रहा आपकी वीडियो को, तो आज की इस वीडियो देख लीजिए, हंड्रेड परसेंट आने वाले समय में आपकी ही वीडियो लोग देखना पसंद करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी एक वीडियो तीस सेकेंड की या चालीस सेकेंड की या पचास सेकेंड की या साठ सेकेंड की वीडियो एडिट कर लेना है। ऐसा नहीं कि आप इंस्टा यूट्यूब पे क्लिक करें, यूट्यूब पे क्लिक करने के बाद प्लस वाले आइकन पे क्लिक करें और क्रिएट ए शॉर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और यहाँ कैमरे से वीडियो शूट कर रहे हैं। कैमरे से वीडियो आप शूट करेंगे पंद्रह सेकंड की, तीस सेकंड की, चालीस सेकंड की, पर वो मज़ा नहीं आने वाला है जो आप वीडियो बाहर से शूट करेंगे, अपने कैमरे से शूट करके उसको एडिट करके तब अपलोड करेंगे। सबसे पहले आपको मेरा कहने का मतलब ये था, सबसे पहले आपको एक वीडियो बना लेनी, अच्छी सी वीडियो बना लेनी। जब आपकी वीडियो बन जाए देन आपको क्या करना, यूट्यूब वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप यूट्यूब वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, सिंपल से प्लस वाले आइकन पे आपको क्लिक क्लिक करना होगा। जैसे आपने प्लस वाले आइकन पे क्लिक किया, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिल जाता है, create a short upload video go live. तो हमें क्या करना, क्रिएट ए शॉर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। जैसे मैंने क्रिएट ए शॉर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, अब आपको यहाँ से कोई वीडियो बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक। सिंपल से अब यहाँ देख सकते हैं गैलरी का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपल से इसी गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से हम एक वीडियो ले लेते हैं जो अपना इंस्टाग्राम पे, मतलब जो भी हमें youtube Shorts में डालनी है, हमने ये वीडियो ले ली, ठीक। देन हम यहाँ से डन कर लेंगे। डन कर लेने के बाद अब हमने डन कर लिया, अभी आपका काम खत्म नहीं हुआ। अब यहाँ पे स्पीड टाइमर कुछ करना चाहें आपको इसकी कोई ज़रूरत नहीं। देन आपको यहाँ से ओके, क्योंकि आपने वीडियो पहले से एडिट करके रखी हुई। साउंड टेस्ट टाइमलाइन फिल्टर कुछ लगाना चाहें लगा सकते हैं, वरना नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब सबसे बड़ा जो काम है आपको यहीं पे करना है। अब आपको टाइटल में अपनी वीडियो के बारे में केवल एक लाइन लिखनी है। जैसे मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कैसा लगा सॉन्ग, ठीक, केवल ऐसे आपको लिखना है कैसा लगा सॉन्ग, ठीक। मैंने ये लिखा, देख सकते हैं आप कैसा लगा सॉन्ग, ठीक। तो मैंने, सॉरी ये क्या आ जा रहा है, कैसा लगा सॉन्ग, ठीक, मैंने ये लिखा कैसा लगा सॉन्ग, ठीक। अब आपको कुछ नहीं लिखना, कैसा लगा सॉन्ग, हाउ मतलब कैसा लग रहा सॉन्ग, केवल आपको लिखना कैसा लगा सॉन्ग, उसके बाद स्पेस कर देना। अब आपको क्या करना, हैशटैग लगाना, ध्यान दीजिएगा, मैंने हैशटैग और shorts पे क्लिक कर देना। फिर आपको हैशटैग लिखना है और यहाँ पे अब आपने जिस भी टॉपिक से आपने वीडियो नहीं, जैसे सॉन्ग हमने लिखा, तो आपको सॉन्ग वाला भी यहाँ पे एक वो लगा देना है हैशटैग, ठीक। देख सकते हैं कैसा लगा song, hashtag shorts, hashtag song. अब इस वीडियो, ये वीडियो मैं तो आपको डेमो के तौर पे दिखा रहा हूँ, फिर भी इस वीडियो पे हज़ार दो तीन हज़ार व्यूज़ तो आने आने हैं, हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे हैशटैग shorts का उपयोग कर लिया है। देन आप देख सकते हैं पब्लिक सेलेक्ट ऑडियंस, आपको कुछ नहीं करना यहाँ पे। देन आपको क्या करना, अपलोड शॉर्ट वाले वीडियो पे क्लिक कर लेना। जैसे आपने अपलोड शॉर्ट कर लिया, अब आपकी वीडियो अपलोड हो रही है। देन वीडियो अपलोड हो जाने देते हैं। जैसे आपकी वीडियो अपलोड हो जाएगी, उसके बाद आपको क्या करना होता, उसके बाद अपना वाई टी स्टूडियो खोलिए और व्यूज़ गिनिए कितने व्यूज़ आ रहे हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।